नवस्कादर शर्ब की दूराती दिमा फरीयकवर अपनों स्वागत अच्छे हती दिए ले वो कारेकरम के जे कारेकरम मा विशिष्ट व्यक्तितों साथे अपनी मुलाकात कर रहा है विशे ने वातों का रेशंद्रक आजा हमारी साथे हाजर जे स्टूडियो मा मौनिश बैल जी मौनिश आपका सवां के देकरम मानेश पूछने जाओंगा कि इंडिस्ट्री में आये थे एक बैगराउंड था पहला इस सवाल इंडिस्ट्री में आये थे मा का नाम लेकर या मा का आशिरवाद लेकर दोनो आशिरवाद के बगएर तो कुछ नहीं होता रूर जरूर यह बात इसमें कोई दो राय नहीं है। कि आगर मुझे है इस फिल्म इंडस्ट्रि में वो मेरी मा की वज़े से बला है। उनकी नम की वज़े से। और आज भी वो वो नम ही है और उनकी गुडविल ही है जो आज भी आज बी ऑॉडियन्स ही नहीं है। audience producers industry मुझे accept करती है और काम देती रहती है मौनिश जी वेलेंटाइन डे के दिन पैदा हुआ थै नहीं बिल्कुल नहीं यह फॉर्टिंथ फैब मेरे इसाब से जहां रेकोर्ड लिखा हुआ है आपका जो भी ऑन एर गया है सब रेकोर्ड वो गलत है मैं चलो मौका मिल गया मैं इसे क्लियर कर दूँ 14 अगस्त है कभी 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 ट्राइब किया उनको बताने का कि यह जरा है क्योंकि मौसारे मेसेज भी आते होंगे क्या अंक शास्त्रम है काफी हद तक काफी हद तक मेरे एक दोस्त हैं जो 30-35 साल यहीं गुजरात के हैं पारडी के नाम में प्रदीब जोशी है नाम उनके उनके जो पिताजी थे जब वो जिन्दा थे तब नटवरलाल जोशी वह नहीं नामचीन अस्ट्रॉलिजर थे और यह भी अस्ट्रॉलिजर खेती बाड़ी भी करते हैं क्या क्या मीत रखते हैं खास करके मौनिश जी कुछ तो मीत होगा देखे मैं यह समझ के चलता हूं कि आज का दिन कल से बहतर हो और आने वाले दिन आज से बहतर हो और जो मेरे परिवार के लोग है मेरे आस पास लोग ह वो खुश हैं खुश रहें और हर मुश्किल जिन्दगी में तो मुश्किलां आते रहते हैं अपसंडाउंस होते हैं बस भगवान वो ताकत देते हैं फिल्म का बेगराउंड मुश्च जी को मेरे इसाब से पीडी जे मिला हुआ है क्योंकि आर्ट होता है यह एक बात होता है कि कभी है आर्टिस्ट बनते नहीं है वो पैदा होता है चाहे लोग कितनी भी बड़े बड़े नाम वाले लोग इंस्टिटुट अपना खोल दे कि हैर कलर मिला है अच्छी सी शार्प आखे मिली है एक कोई पहचान ना सके ऐसा स्माइल मिला है इस तरह से एक्टिंग भी क्या था क्या था क्या मिला है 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 लेकिन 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 मैं हर एक लोगों को पूछता हूँ event होता है जब आदमी recognize होता है कि yes he is able to be a good actor उसमें ये बंदे में dumb है ये ये कब recognize हुआ कि ये मौनिश कर सकता है कर सकता है मेरे साथ मेरे ख्याल से दो stages आए मैं ये समझता हूँ शायद मैं गलत हूँ लेकिन मेरी समझ ये है कि दो stages आए एक तो है acceptance जिसे हम audience के साथ acceptance कहते हैं which is equal to commercial viability मेरे ख्याल से वो acceptance तुछ थी वो मुझे मैंने प्यार किया के साथ मिलने लगे as a negative role young negative जहां जहां मुश्किल से कहता हूँ क्योंकि ये लवस अपने आप के बारे में इस्तुमाल करना थो हूँ मॉडस्टी नहीं लगती लेकिन जहां acting की अगर कोई तारीफ हूई है या as an actor accept किया गया हूँ मैं तो वो हम आप के हैं कौन के साथ और interesting बात यह है कि उन्हों नहीं मैंने प्यार किया बनाई और उन्हों नहीं हम आप के हैं कौन बने राश्री प्रडक्शन से तो चेहरे चेहरे से एक एक भूला सा चेहरे क्योंकि एक ही चेहरे से दो बात निकलती हैं हम आपने बताया कि इसी चेहरे को लोगों ने एक अच्छा सा नेगेटिव रोल वाला बंदे उसी से एकसेप्टनसी मिल गी और वही फेस चेहरा भी वही थोड़ा सा बदलाव लाए और पॉजिटिव रोल में भी लोगों ने एकसेप्टनसी मिले और यह बात है अगें कि यह दिखाना थोड़े ही अरसे में अपनी दो अलग अलग पर काम किया है जो डेकटर ने मेरे साथ काम किया है जिस डेकटर ने मुझे पॉजिटिव रोल दिया या फिर नेगिटिव रोल दिया रिशरे उनको जाता है जो गरब करना चाहिए। सब्सक्रिप्ट से ये शुरू उनको जाता है मैं मैंने पूरे लगन से काम किया है मेरी माँ ने मुझे कहा था जब मैंने इंडस्ट्री जॉइन की थी मैंने उन से सलाली थी पूछा हम क्या करना चाहिए इस बुड़ अक्टर क्या हुआ है शीस से दो चीज़ें याद रखना हमेशा एक तो ने का मेरी नाक बहुत लंबी है खुद की तो फूख फूख के कदम रखना वो मैंने हमेशा कोशिश की दूसरी बात हमने कहा कि जो भी आप करोगे कैमरा के सामने आप पूरे ऑनिस्टी के साथ कीजिए इवन अगर आपको यकीन नहीं है उस सीन पर या कुछ है यू बिलीव इट इवन अगर आप अच्छे अक्टर नहीं हो तो भी आउडियंस जो है वो उस ऑनिस्टी की खदर करेगी और आपको अप्रिशेट करेगी मैं यह बस यही दो चीजें मतलब यह जो दो पिलर समझ कि मैंने हमेशा अप्रोच किया अपने करियर को काम को कि कुछ भी हो अगर अगर शॉट देना है काम करना है तो दिल से करो डगन से करो इंडिस्टी में जैसे जैसे और खास करके इसे परिवार से जब कोई एंट्री होत है बहुत सारे एडवाईजरी कमीटी आ जाती होगी जी कि मौनिस अपको ऐसा करना चाहिए बाकी बंदे को शाइद इतनी एडवाईज नहीं मिलते है शायद ये इतनी ज्यादा एडवाईज भी कभी मेरे इसाब से परेशानी कर देती होगी तेखिए दिवांग युनों मेरे ख्याल से सिर्फ फिल्म परिवार में नहीं होता होगा ये हर परिवार में होता होगा जो बड़े परिवार होते हैं और फिल्मी परिवार जो होते हैं ब्लड रिलेशन्स के इलावा पूरी पूरी इंडस्ट्री परिवार ही होता है तो होता ये होगा कि जब कोई नया बनाना चाहिए अब देखिए जिस टू जंप बैक स्लाइटि या अगर वक्त है तो मैं जिजी यह शिरू छूआ मैंने अच्छे पिक्चरें की एज हीरो नाइटी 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 फॉर एटी फाइव तक और वो पिक्चरें चली नहीं एक चली भी थी लेकिन मुझे हीरो में ब्रेक नहीं मिला उसके बार मैं फ्लाप हो गया मेरे पास काम ही नहीं था और फिर अचाना कि ये फिल्म हUNG को नहीं सवी तो पीचे के दरवा से चातु है उपने वह दिसिजिजन ले लिया हो तो उसके बार मैंने प्यार किया हुँता ना बागी होती ना हम आपके नहीं को नआ हम साथ-साते ना-स्दिथाश को लोग है और हम हममारे बीच यह बात ची की मुशी को रही है कि आप the hero आप success नहीं है और बहुत बहुत कम लोग होते कि पहली मूवी में अगर डिफिट आने के बाद उसको continue struggle करना और उसके बाद success होना मेरे इसाब से यह बहुत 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 परेशानी वाली बात होती है और अगें देवां पहली मूवी नहीं छे मूवी हाँ वही तो वही यह इंडिस्ट्री के फैमिली जो वैलनोन फैमिली और और एक नामी एक्ट्रिस नूतन जी का बैटा इतना फैल और डिपरेशन भी आया होगा मुझे वह बात करनी है लेकिन एक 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 ब्रेक के बात करेंगे दर्श्रम की दो समाई था हो इचे विराम नो घणी इंट विरामबाद फर्येगा और सौगेशा अपनों कारे कराम आती थी मा मौनिश जी ब्रेक से फिल आपने बताया कि जब भी आदमी को सक्सेस नहीं मिलती और खास करके ये सक्सेस लोगों लोग सोचते हैं कि एक इतनी अच्छी एक्टरिस का लड़का इंड़ेश्टी में जब पाव रख रहा है सक्सेस होना ये इतने लोगों की आस एक लगी होती है एक फिल्मी परिवार के किसी एक रख देफिंट जी एडिप्रेश्ट की बात करते थे क्या क्या एक बहुत लोग जाने के बाद पीछे से सुनाई भी देता होगा बहुत जोर शोर से आया था देखो क्या हाल हुआ ये भी सुन शायद देखे होंगे सुने होंगे डायलॉगus खाल से ये तो नहीं सुना मैंने किसी ने मुजाख नहीं हो राया, शायद क्योंकि मैंने अपने आपको उस तरही के से पेश नहीं किया, हुमिलेटी थी तब अब ही है, ये मेरे मावा अपने सिखाया था मुझे, लेकिन जो आपने जिकर की थी कि डिप्रेशन, बेहद डिप मतलब बरदाश के बाहर, ये जो आप कह रहे हैं कि सक्सेस जब नहीं मिलती, फेलियर होता है, तो एक आदमी को तकलीफ होती है, ये सिर्फ सक्सेस फेलियर नहीं, ये सिर्फ फेलियर की बाती है, अपने पूरी करियर की बाती है, आप बीस साल का एक लगका है, आगे वो ज मेरा जो failure है ये private नहीं है, ये हर एक magazine में छपा हुआ है, हर जगा लोगों को पता है, तो I'll give you an example, कि जब और ये astrology की बात है, तब मेरे दोस्त ते उस वक्त कहा था, जी, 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 मैं रिलेट कर देता हूँ, उन्होंने मुझे प्रदीब जोशी उनका नाम है, उन्होंने मुझे उस वक्त कहा था, कि धाई साल के बाद आप इस industry में ही आओगे, और आप इस industry में ही career बनाओगे, अब मैं उनको कहता था, होई नहीं सकता, कोई मुझे क्यों साइन करेगा, खेर, मैं जब सुबह उटता था, उन दिनों में, पहली बात तो यह है कि मैं रात को रात के दो तीन बज़े तक अपनी माँ से बात करता था, अपनी frustration दे था, अपनी माँ पे निकालता था, और व पतली सी नूतर नजर आएगी, मुझे उनने बताया कि उनने फिल्म करियर छोड़के स्विजलिंड चली गए थी, फिनिशिंग स्कूल के लिए, शी एड गिवन अप, और वो वापस आई हैं, और इतनी बड़ी कलाकार बन गी, मैंने उनको का रहा है, माँ, आप मुझे य डिप्रेशन होती है, कन्फियूशन जो होती है मन में, मैं कबड खोलता था सुबह, किसी आफिस में जाना था, किसी को मिलना था, काम लोगी, अब मैं देखता था ये शिर्ट पहनू, याद आता था नहीं यार, ये शिर्ट पहनने से उस वक्त वो फिल्म नहीं मिली थी, ये शिर्ट पहने, ये पूरी वाड्रोब भरी होई थी, वैसे ही शिर्ट से, और ये शो भी इसी के लिए जाना जाता है, कि शायद अनकही बाते इस शो में, जो कि अंतरंग बाते, क्या कुछ गलती भी की थी इस दिप्रेशन के दोरान, कोई ऐसा स्टैप, जो शायद अथा टेका, कोई ऐसी जगा गए, जहां शायद अपने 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 इगो को साइड में रखे भी, शायद कहीं पे हाथ फैला है कि प्लीज डू सम्टिंग फोर मी, ऐसा कोई? नहीं, ये नहीं है, लेकिन एक, यूनो जब बन ने वो छेफ पिक्चरें as a hero की, वो असलियत नहीं है, ये असलियत है, इसके लिए तयार रहना जिन्दी, ओके, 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 दोस्त उस वक्त कौन-कौन बीचड़ भी गए होंगे कई लोग और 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 कई इसमें अच्छे दोस्त भी बने होंगे, जो कि शायद आज भी यादे कि यस, ये व ही है, उस वक्त की, लेकिन एक खास दोस्त है, जो उस बुरे वक्त का दोस्त बना, और वो आज आप लोग उनको सल्मान खान के नाम से जानते हैं, इंट्रिस्टिंग चीज है, सल्मान ये मैने प्यार किया के पहले ही की बात है, और मेरे च्छे फिल्म के फ्लॉप के बात क की बात है, यानि के उस दर्मयान जब मेरे पास काम नहीं था, और सल्मान और मेरी दोस्ती हो गई इसलिए क्योंके दोनों को शॉक था बाडी बुलिदी के लोग सी रॉक में वर्क रॉट कर थे उस ने मुझे का कि मुझे एक्टर बना, मैं का यार क्या बात कर, मैं फ्लॉ एक पतलत बुबला था, मैंने प्यार किया, मैं काफी पतलत था, फर्, उसकी संगर ही रहता है, एक प्यार कि प्लिदीने, मैं ने भात करो हैं, मैं आगा हमें जो Legू कियू नहीं करूंगा, क्यू कैई दोस्त्स थे आया था, हम्यरक निदीन कॉर आ, मैंए और एक पिक्टर Bombay Flying Club से एक flying license, मेरा शौक था, मैं चाहरा था कि मैं पाइलिट बना, चलो ये करियर सही है, चलो लेता हूं, तो मैं गया, और मैंने audition दी, और मुझे वो role मिला, और फिर मैंने प्यार किया, हिट भी होगी, अब बाकी everything is history, लेकिन अगर उस आदमी ने, सलमान ने, उस वक्त मु उसकी हैसियत नहीं थी, कि वो किसी और का नाम स्ट्रफल करें, वो भी एक flop का, उस ने की, he believed in me, he believed in his friend, and he came and told me, कर ले मनूं, बहुत सारी, बहुत सारी बात है सल्वान जी, क्योंकि अगर आपने बताया कि ऐसे वक्त पर, सल्वान खान ने आपको जो support किया था, बहुत सार बाते भी सल्वान जी के लिए industry में होती रहती है, मेरा सीधा सवाल, don't go with gossip, चाहे सल्वान जी की हो, चाहे किसी की भी हो, ये gossip की दुनिया, बहुत ही techfully, कोई भी film release होने से पहले, एक अच्छा सा एक punch दिया जाता है, बाते करने के लिए एक मौका दिया जाता है, क्या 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 ये होना चीए, इसलिए, लोगों के, लोगों के, और बहुत बिल्यू करते है, stars के उपर, जैसी कि आपने हमारे studio में जब आप आये थे, उस वक्त आपने जो भी लोगों से बात किया, कितना सारा प्यार मौनिश जी के लिए है, ऐसे कई लोगों का प्यार, करोडों ल काली बाती है कि मैं यकीन से साथ नहीं कह सकता हूं कि ये गौसिप की जाती है, या करवाई जाती है, इसमें किस हद तक एक्टर्स की सहमती है इन बातों से, अगर ये की जा रही है तो मैं इन बातों से सहमती है, मैं ये समझता हूं कि एक फिल्म को अपने बलबूते पर च लेकिन इवेंचिली मैं समझता हूं कि एक फिल्म चलती है अपने बल्बूते पर अगर वो फिल्म पसंद आई दर्शकों को लोगं को तो लोग फिल्म देखेंगे और अडियन्स हमारी जो है वो इतनी बेवकूफ नहीं माफ कीजेगा मैं ऐसे अलफाज इस्तमाल करो लेकिन किसी की परसनल लाइफ के बारे में सुनकर या वगर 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 क्योंकि उस फिल्म को देखने जाएं और फिर उस फिल्म को हिट करते हैं ऐटी फॉर से एटी फॉर से फिल्ड में सक्सेस मतलब एक्टिवली आप रहे थे उसके पहले भी बेगराउं नाइटीन एट इस फिल्म का पिक्चराइजिशन है इवन कास्टिंग में जो कभी सोच नहीं सकते इस तरह से कास्टिंग होता है यह बदलाओ क्या क्या मानते कि यह इंडेस्ट्री अगें करीबन सो फिल्म है अगर प्रोड्यूस करती है उस मेंसे जो एक सक्सेस रेशियो जो कम था पिछले तीन सालों में पिछले तीन सालों से बढ़ गया है क्या मानते कि आने वाले दिनों में किस टाइप के चैंजिस अभी इस इंडेस्ट्री को और लाने पड़ेंगे आपकी दिवांग भाई मैं एक चीज़ पर जोड़ देना चाहता हूं आपने जो कहा है सौ फिल्मे साल की बनती है यही चीज़ दस साल पहले चार सो फिल्में बनती थी चार सो से सौ पर आगए मतलब यह कि जो कॉम्पुटिशन है वो बढ़ गया है इसलिए कम फिल्में बन रही है लेकिन जब बन रही है तो तरीके से बन रही है फुल फोकस के साल बन रही है और अलगला किसम की फिल्में बन रही है वो क्यों मेरी समझ आई है च्छोटी मू बड़ी बात हो सकती है लेकिन हर एक इंसान की अपनी राय होती है मैं यह समझता हूं कि entertainment हम लोगं के लिए के लिए बहुत बढ़ गया अब सिर्फ cinema hall नहीं है अब home entertainment है 200 channels है private channels है गाने चल रहे है चैनल पे है अगर visual entertainment नहीं भी देखना लाइव एंटेटिम पे लिए तो कोई mall में चले जाए आप bowling कर सकते हैं आप काफी कुछ चीज़ें करने के हम, इसलिए जो है, सिनिमा की टेक्नीक जो है, कॉम्पटिशन की वाज़ए से मेरे खिल से इंप रूव होगी है, एक तो ही है, दूसरी बात यह है के अचाके एक एक इंटरनेशनल मारकेट सी को फुल गई है, जहां पर हमारी हिंदी फिल्मी जो है, दूसरे देशों म एक इतनी कमाल की चीज है के एक फिल्म, आफ एंड मैं बोल देता हूँ, एक फिल्म बलाइक जैसी बनती है, एक तरफ, जो बहुत ही खुब्स़रत प्यारी फिल्म है और चलती है, और एक फिल्म बनती है, जो टोटल एंटर्टेनर है, दोनों में खासियत है, मैं यह नहीं सम तो स्क्रिप्ट लेवल पे भी बहुत सोच समझ कर चीजे बनाई जारे जो कहानी सुनने में देखने में इंट्रेस्ट लगे है यहां रोकूंगा लास्ट पार्ट रहेगा अमारी इस छोटे से ब्रेक के बाद श्रमित रोख समयध है विराम नो विरामबाद मौनिश जी साथे रस्प्रद वातो छिला तबकानी मौनिश जी बहुत भारी बाते हैं कर ली मेरे इसाफ से और इतने सीरियस क्या नॉर्मली देखते है जो रोल भी आपको देते है ये लोग करेक्टर रूल देते हैं उसमें बहुत सीधे साधे इनसान दे देते हैं आपको वास्तो में भी जो संजेदित के भाई देदी है लोग मान दें कि यार ऐसा होना चीए क्या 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 लगता है कि सही मैं ऐसे है या बहुत ही चुलबल पांडे जैसे मस्तिक हो रहे हैआए अरे नए नए नि वो तो चुलबल पॉन पांडे जो है वो सलमान सहाब की जग़ा नहींट मैं नहीं समझता हो कि इतना सेरियस हूँ लेकिन मैं ज़िदीगी को सीधी तरह gesे देखता हूँ और अपनी सीधी है कि बाड़ी बॉड़ी बनाते हो शौक रखते हो बरसों से अथा भाई भी कई बार हो गई हो गी किसी के साथ बताना चीए वांदा नहीं अभी तक क्या आथा भाई नहीं हुई गया किसी के साथ पक्का किसी को ठोका भी नहीं और सामने से कभी ऐसा मोखा इनी आया पक्का बच्पन में शरारती थे या नहीं खुच खास नहीं नहीं एक बार यहापड पढ़ गी मेरी माँ से मुझे. क्या हुआ था? वह हम बंगले पे गए थे और मुझे मेरे पिताजी ने मुझे एक तालाब के बारे में बताया था जो कुछ पांच किलॉमीटर दूर पहाड के अंदरे तो मैं सुबह चार बजे उट गया और जीप लेकर ड्राइवर के साथ निकल गया. जाहर है उन जमाने में सेल फोन वगरे होते नहीं ते इनको लगा कि पता नहीं यह बच्चा हमारा काँ गाइब होगया ड्राइवर के साथ तो परेशान होगया वापस जब मैं हाया तो जो पढ़ी पुझे लेकिन वो शरारत नहीं थी भाई पिताजी ने मुझे एक ताला मैं फादर वांटी तो नेम हर नूतन जो अमारी बेटी की के दादा है मेर पताजी उनको नाम देना था नूतन और मैंने उनको कहा कि मुझे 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 जोडने से मीनिंग आ जाती कि शुरुआत जी तो उन्हें नाम दिया प्रनूतन यानि कि नूतन की शुरुआत दुबारा शुरुआ और दूसरी बेटी का नाम क्री क्रिशा क्रिशा कैसा कैसा दोनों के साथ टाइम मिलता है तो क्या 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 डिमांड करते है बड़ी परिश्टी में लाने का इरादा ये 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 उनकी मर्सी है फिलाल बड़ी वारी जो कह रही है कि वो कह रही है कि मैं पढ़ाई करना चाहती हूँ मैं खुश हूँ इस बात से कि वो अपना बेस बनाना चाहती लेकिन आगे जाकर अगर उसे सही ऑफस मिले तो दरवाजे तो वो फैस्टा उसी को करना होगा और ये बात उसको ध्यान में रखनी होगी कि अपने ही परिवार में उसने बेहत सक्सेस देखा है बेहत स्ट्रगल देखा हुआ है फेलियर भी देखा हुआ है तो उसको ये चोईस खुद करना पड़ेगा कि क्या मैं इस रास्ते में जाना झाहिए हुआ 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 है